जो जो लोग बिहार को एक विकसित प्रदेश के नज़र में देखना चाहते हैं, वो सारे लोग irrespective of caste and religion आज chirag paswan जी के साथ जुड़े हुए हैं। ये जंगल राज है नहीं है, वो तो न्यायालय अपना काम कर रही है और न्यायालय फैसला देगी। tejashwi yadav जी से इस बात के लिए विरोधाभास नहीं है। tejashwi yadav जी में हमें विजन नहीं दिखता कि अगर प्रोग्रेसिव विजन है तो वो सिर्फ LJP में है, और अगर आप लीडर भी देखिए तो chirag paswan की बहुत सारी नीतियों से मैं सहमत हूँ और मेरा ये निजी भी मानना है कि chirag paswan जी ही मौजूदा परिप्रेक्ष्य में एक ऐसे नेता हैं जो बिहार को एक स्वर्णिम इतिहास दे सकते हैं। दस लाख की रोजगार, बारह लाख की रोजगार, लेकिन रोजगार आप देंगे कैसे? अच्छा तो ये होता जब tejashwi yadav जी कहते कि हम लोग जो अच्छे यूनिवर्सिटीज़ हैं साउथ में, दक्षिण भारत में, उनको बिहार में बुला रहे हैं। जो बिहार के एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो कोचिंग जगत या कॉलेज जगत में काम करना चाहते हैं, उन दोनों का टाई अप करवाते हैं। बीस पच्चीस सालों से वही जाति की राजनीति, हम ये जाति हम वो जाति, लेकिन समाज ने आज ये डिसाइड करना होगा कि इक्कीसवीं सदी में किस तरीके की सरकार, किस तरीके की राजनेता बिहार को चाहिए। आने वाले चुनाव में और आने वाले एक दो साल में ये संख्या, ये जनाधार chirag paswan जी का और फैलने वाला है।
कहते हैं कि बिहार की राजनीति में गुजारा उसी व्यक्ति का है जिस व्यक्ति का जो पृष्ठभूमि है, जो बैकग्राउंड है, वो आपराधिक हो या फिर दबंगई का हो। लेकिन अगर कोई शिक्षक बिहार में राजनीति करने पर आए, वो भी आज के युग में जब एक नई पीढ़ी, एक नया पौड़ खड़ा हो रहा है राजनीति में, चाहे chirag paswan हो, tejashwi yadav हो या फिर कोई भी ऐसे युवा नेता, तो उसको उस पर क्या कहा जाए, हम इसी पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ एक युवक है, युवा कह सकते हैं, शिक्षक हैं, कमीशन की तैयारी करवाते हैं और बीडीओ डीएसपी बनाते हैं, यानी बीपीएससी की तैयारी करवाते हैं, इतिहास पढ़ाते हैं। नाम इनका Rahul Sahay है। औपचारिक परिचय मैंने दे दिया है, बाकी इनसे हम लेंगे। लेकिन ये chirag paswan की पार्टी लोजपा रामविलास ज्वाइन करने जा रहे हैं, ज्वाइन करने जा रहे हैं। इसके लिए इनकी मुलाकात भी हुई है, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनसे, पार्टी के और भी नेताओं से इनकी मुलाकात हुई है। अब मसला यह है कि chirag paswan ही क्यों, और शिक्षा का राजनीति में आना थोड़ा सुनने में भी अजीब सा लगता है। स्वागत है राहुल जी आपका The Bihar Top में।
जी धन्यवाद।
आप पढ़ा आ, कमीशन की तैयारी करवाते हैं सर आप, इतिहास आपका विषय है। राजनीति में कहां से रुख हो रहा है और राजनीति में chirag paswan ही क्यों, ये दोनों सवाल है। पहले कि एक शिक्षक का राजनीति में आना कितना सही है, और वो भी बिहार जैसे स्टेट में।
देखिए, ये तो एक चौंकने वाला सवाल है कि शिक्षक का राजनीति में क्यों, क्योंकि अगर आप देखें तो भारत में जब आधुनिक राजनीति आई है, मॉडर्न पॉलिटिक्स, तो उसकी नींव इंटेलिजेंसिया ने ही रखी है, बुद्धिजीवियों ने ही रखी है। एक समय था जब आप 1870-80 के दशक में जाके देखिएगा, जब राजनीति भारत में आई तो शिक्षक, वकील, डॉक्टर ये लोग हुआ करते थे।
अब ये सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स कहिए या दुखद स्थिति कहिए कि आजकल राजनीति का क्रिमिनलाइजेशन हो चुका है। तो पॉलिटिक्स जो है वो तो इंटेलिजेंसिया का नेचुरल वे है और मैं तो यही चाहूँगा कि अब जिस तरीके से राजनीति के हालात हो गए हैं तो अब तो समाज को ये डिसाइड करना पड़ेगा कि वो अपना किस टाइप का नेता देखना चाहते हैं, बाहुबलियों को देखना चाहते हैं कि बुद्धिजीवियों को देखना चाहते हैं। तो मेरा आना या फिर किसी और बुद्धिजीवियों का राजनीति में आना, ये समाज के लिए एक वेलकमिंग नोशन होना चाहिए।
अच्छा, <clears throat> आप आप बुद्धिजीवियों की बात कर रहे हैं, इंटेलेक्चुअल्स की बात कर रहे हैं। इस राज्य के मुख्यमंत्री इंजीनियर हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं और अपने जिस समय वो इंजीनियरिंग कर रहे थे उस समय शायद ही गिने चुने लोग ही इंजीनियर करते थे। chirag paswan क्यों?
देखिए, जो अभी मौजूदा सरकार है ये विगत 17-18 सालों से एक खाना पूर्ति की सरकार बन के रह गई है। आप सरकार का कोई विज़न नहीं है। आप एक भी एजेंडा बताइए या प्रोग्राम बताइए सरकार का जिनको इन्होंने लॉजिकली कंक्लूड किया हो।
इतना, इतना सड़क, अभी अटल पथ से आप गुजरिए, इतना सड़क बिजली सब तो दे दिए हैं नीतीश कुमार।
तो अटल पथ सेंट्रल का प्रोजेक्ट है। अगर वो स्टेट गवर्नमेंट ने, राज्य सरकार ने खुद पिछले 17-18 सालों में बिहार की अगर अर्थव्यवस्था को इतनी मजबूत की किया होता कि हम लोगों को केंद्र का पैसे की ज़रूरत नहीं होती, अगर बिहार खुद अपने राजस्व से अटल पथ या फिर आपका जो मरीन ड्राइव है वो खुद अपने पैसे से बनवा देता तो ये गौरवशील बात होती। हमारी अर्थव्यवस्था है ही कितनी? अगर आप कंपेयर कीजिए, कर्नाटका से कंपेयर करके देख लीजिए, हैदराबाद से, आंध्र प्रदेश से कंपेयर करके देख लीजिए, तो वहाँ पे उसके हिसाब से हमारी इकॉनमी है ही क्या। तो विगत 18 सालों से सिर्फ खाना पूर्ति की सरकार हुई है। टैक्सेस पे टैक्सेस बढ़ाए जा रहे हैं। अभी ड्राइविंग लाइसेंस बनता है, आप 6 साल 7 साल पहले जो गवर्नमेंट फ़ी हुआ करता था ड्राइविंग लाइसेंस का वो देखिए और अभी का ड्राइविंग लाइसेंस का फ़ी देखिए, आपको आकाश ज़मीन का अंतर पड़ेगा। तो जनता से टैक्स के माध्यम से पैसा ले लेना वो तो लास्ट रिसोर्ट होना चाहिए। सरकार को तो चाहिए कि रचनात्मक तरीके से अर्थव्यवस्था में नई नए रोजगार का सृजन करे, लेकिन ये सब अगर आप देखेंगे तो कहीं नहीं देखने को मिलता है। महिला शिक्षा पे नीतीश जी इतना बोलते हैं, लेकिन आप बताइए प्रारंभिक शिक्षा की गुणवत्ता क्या है? मौजूदा सरकार ने सिर्फ इमारतें बनाई हैं।
अच्छा, आप तो टीचर हैं, आपको तो अच्छे से पता होगा, कई तरह के छात्र आपके पास आते होंगे। आप प्राइमरी एजुकेशन की बात कर रहे हैं, क्या स्थिति आप देख रहे हैं बिहार?
देखिए, मौजूदा समय में तो प्राइमरी एजुकेशन, प्रारंभिक शिक्षा बहुत ही चरमराई हुई है।
आप ये आश्चर्य करेंगे कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी, बहुत सारे क्या मेजॉरिटी विद्यार्थी ऐसे मिलेंगे जो शुद्ध से बिना ग्रामेटिकली गलती किए हुए एक पेज नहीं लिख पाएंगे।
कमीशन का जो तैयारी कर रहे हैं।
जी जी, कमीशन का भी फुल स्टॉप, कॉमा, और ये गलती उनकी भी नहीं है। जब स्कूल में सिखाया ही नहीं जाएगा तो बच्चे सीखेंगे कहाँ? तो कॉन्सेप्चुअली देखा जाए तो बिहार में जो प्राइमरी एजुकेशन है चरमराई हुई है, हायर एजुकेशन बदहाल है। छः साल सात साल में आदमी पीजी कर रहा है तो पीएचडी कब करेगा? तो दोनों प्रारंभिक शिक्षा और हायर शिक्षा दोनों बिहार में चरमराई हुई है। ये खाना पूर्ति की सरकार है, बस एक जम, आमली जमला पहनाया गया है कि इमारतों में कि हमने स्कूल बनाया, हमने कॉलेज बनाया। आप वहाँ जाके देखिए तो सही कि क्वालिटी क्या है, टीचर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, और अगर आ रहे हैं तो क्या पढ़ा रहे हैं। मीडिया के माध्यम से हर दिन कुछ ना कुछ प्रारंभिक शिक्षा की जो गुणवत्ता है उसको एक्सपोज किया ही जाता है। जहाँ संडे का स्पेलिंग एस ए एन करके लिखवाया जा रहा है, मंडे का एम यू एन करके लिखाया जा रहा है, ये तो बुनियादी शिक्षा हो गई। अब आप सोच सकते हैं कि नाइन टेंथ में कैसी शिक्षा दी जाती होगी।
चिराग में आपको स्कोप, चूंकि आप हाजीपुर से हैं भी, तो क्या हाजीपुर से हैं इसलिए रामविलास जी से कनेक्शन रहा या उस पार्टी से रहा? चिराग में स्कोप क्यों? तेजस्वी भी तो युवा हैं, तेजस्वी भी तो बात कर रहे हैं रोजगार की, शिक्षा की।
देखिए, चिराग जी जो हैं वो दूसरे किस्म के नेता हैं। चिराग जी प्रोग्रेसिव Politics पे जोर देते हैं और हम लोगों की पार्टी जो LJP है वो प्रोग्रेसिव Politics के लिए ही जूझती है, प्रगतिशील राजनीति। जब वो बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट की बात करते हैं, कितने लोगों को, कितने नेताओं के मुंह से आपने सुना है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट? अब तक सिर्फ बिहार और बिहारी का राजनीतिकरण हुआ है। अब तक सिर्फ बिहारी को मजदूरों की दृष्टि से देखा गया है। कभी बिहारी को आप उद्योगपति की दृष्टि से कभी मौजूदा सरकार या इससे पहले कोई भी सरकार देखी है? नहीं। लेकिन chirag paswan जी में ये विजन है, वो बिहारी फर्स्ट बिहारी फर्स्ट की बात करते हैं, कास्ट लाइन से अबव सोचने वाले नेता हैं। आपको ये बहुत कम देखने को मिलेगा किसी नेताओं में जो जाति विशेष पे ध्यान नहीं देता, नहीं देता है, जो मुद्दों की राजनीति करता है, जो अच्छी शिक्षा की राजनीति करता है, जो कहता है कि बिहार को वाकई में इक्कीसवीं सदी में अगर ले जाना है तो हमें साठ और सत्तर के मानसिक में जो आ, मतलब फंसे हुए जो नेता हैं उनसे हमें निजात चाहिए। आज नीतीश जी हो जाएं, चाहे कोई भी पॉलिटिशियन है, उनकी क्या मतलब विजन है? रोटी कपड़ा मकान नल जल। अरे भाई, ये आज से तीस चालीस साल पहले की बातें होती थी। देश इक्कीसवीं सदी में जा चुका है। आप कंपेयर करके देख लीजिए, आज तक अभी तक बिहार में कोई अच्छी यूनिवर्सिटीज़ नहीं बनी है। कर्नाटक देख लीजिए, नब्बे के दशक और बिहार में जब नब्बे का दशक था लगभग एक ही स्थिति थी। Karnataka was also an agricultural state, लेकिन आज के डेट में कर्नाटका देखिए कहाँ से कहाँ निकल गया। ज़्यादा दिन नहीं है कर्नाटका का ग्रोथ स्टोरी, यही आपका बीस से पच्चीस साल का ग्रोथ स्टोरी है। गुड़गांवा देख लीजिए, बीस से पच्चीस साल में उसने ग्रोथ किया। ऐसे बहुत सारे स्टेट हैं जिन्होंने बीस पच्चीस साल में रैपिड प्रोग्रेस किया है। हम कहाँ हैं? झारखंड अलग हो गया, शिक्षा के नाम पे आप देख ही रहे हैं, पाँच छः साल तो नब्बे का दशक का क्रिमिनलाइजेशन में चला गया। अब कितने दर्क में मतलब बिहारियों को आप मतलब ठेलेंगे?
तो मतलब तो मतलब जिस तरह आप बोल रहे हैं सर, आप नब्बे के दौर का बात कर रहे हैं, क्रिमिनल्स की बात कर रहे हैं, तो क्या tejashwi yadav को इसीलिए आप पसंद नहीं कर रहे हैं क्योंकि tejashwi yadav उसी पार्टी से हैं, उसी नेता के बेटे हैं जिस नेता ने नब्बे के दौर को दिखाया, महाजंगल राज की बात की गई, हाईकोर्ट ने टिप्पणी की कि लगता है बिहार में जंगल राज आ गया, फिर बिहार में अपराध बढ़ा हुआ है, यही कारण है तेजस्वी को नापसंद करना।
देखिए, जंगल राज है नहीं है वो तो न्यायालय अपना काम कर रही है और न्यायालय फैसला देगी। tejashwi yadav जी से इस बात के लिए विरोधाभास नहीं है। tejashwi yadav जी में हमें विजन नहीं दिखता है। tejashwi yadav जी कुछ नहीं, बस वो लुभावनी बातें करते हैं, दस लाख की रोजगार, बारह लाख की रोजगार, लेकिन रोजगार आप देंगे कैसे? अच्छा तो ये होता जब tejashwi yadav जी कहते कि हम लोग जो अच्छे यूनिवर्सिटीज़ हैं साउथ में, दक्षिण भारत में, उनको बिहार में बुला रहे हैं। जो बिहार के एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो कोचिंग जगत या कॉलेज जगत में काम करना चाहते हैं, उन दोनों का टाई अप करवाते हैं और तीन से चार अच्छे कॉलेजेस, अच्छी universities north Bihar, south Bihar, east Bihar और वेस्ट बिहार में देना चाहिए था। इनकी बातें करते, कोशिश करते कि भाई बाहर के स्टेट से हमारे यहाँ पढ़ने लोग कब आएंगे। अगर बाहर से कोई लोग यहाँ पे आएगा पढ़ने के लिए तो यहाँ की अर्थव्यवस्था भी बड़ी होगी। जितनी बड़ी आपकी अर्थव्यवस्था होगी उतना ज़्यादा आपके पास पैसे होंगे खर्च करने के लिए वेलफेयर स्कीम्स में, उतना ज़्यादा आपका लोगों का जीने का स्तर बढ़ेगा। लेकिन ये सब की बातें तो होती नहीं है। विगत बीस पच्चीस सालों से वही जाति की राजनीति, हम ये जाति हम वो जाति, लेकिन समाज ने आज ये डिसाइड करना होगा कि इक्कीसवीं सदी में किस तरीके की सरकार, किस तरीके की राजनेता बिहार को चाहिए। क्या बीस पच्चीस साल से जिस छवि के नेता आ रहे हैं वैसे ही नेता आगे भी आते रहेंगे तो फिर जो रिजल्ट होगा वो वही होगा जो बीस पच्चीस साल से हम लोग झेल रहे हैं। अगर बिहार को आगे बढ़ना है तो बिहार को आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा। हमारे पास संसाधन है, हमारे पास मेधावी युवा हैं, बस हमें ज़रूरत है एक ऐसे नेता की जो इन सभी संसाधनों को चैनलाइज एक प्रॉपर डायरेक्शन में कर सके, जो युवा की ऊर्जाओं को बिहार के विकास में लगा सके। और मौजूदा परिप्रेक्ष्य में chirag paswan जी ही वो उम्मीद की एक किरण है।
अच्छा, जनाधार की अगर बात कर ले सर, जनाधार tejashwi yadav का बहुत बड़ा है, वहाँ उस पार्टी में राजनीति करने के लिए स्पेस भी ज़्यादा आपको मिल सकता है अगर तुलना chirag paswan से करें, क्योंकि जो एक माइंड सेट है कि chirag paswan के साथ बिहार के दलित यानी दुसाध वोटर्स हैं, लेकिन tejashwi yadav के साथ एमओआई समीकरण है और उनकी आबादी इनकी तुलना में बहुत ज़्यादा है।
देखिए, कोई भी चीज़ें परमानेंट नहीं होती और पॉलिटिक्स में तो बिल्कुल नहीं होती। नेता का जनाधार उसके काम से देखा जाता है और बहुत हद तक उसकी वाक् शक्ति से। वाक् शक्ति भी आपको एक निश्चित दिशा तक ले जाएगी, उसके बाद से आपका काम बोलेगा। तो tejashwi yadav जी अगर आप कह रहे हैं तो chirag paswan जी का भी जनाधार कम नहीं है। और ये तो मीडिया के द्वारा लगाया गया है कि दलित उनके साथ है। अगर आप देखा जाए तो पूरा बिहार उनके साथ है, युवा उनके साथ है। जिन जिन लोगों को अपने जीवन का स्तर बढ़ाना है, जो जो लोग बिहार को एक विकसित प्रदेश के नज़र में देखना चाहते हैं, वो सारे लोग irrespective of caste and religion आज chirag paswan जी के साथ जुड़े हुए हैं। आने वाले चुनाव में और आने वाले एक दो साल में ये संख्या, ये जनाधार chirag paswan जी का और फैलने वाला है।
बढ़ेगा।
जी जी बिल्कुल, निश्चित ही बढ़ेगा।
चलिए, तो आप पार्टी मतलब ऑफिशियली अब ज्वाइन करने जा रहे हैं।
जी ऑब्वियसली LJP, क्योंकि अगर प्रोग्रेसिव विजन है तो वो सिर्फ LJP में है। और अगर आप लीडर भी देखिए तो chirag paswan की बहुत सारी नीतियों से मैं सहमत हूँ और मेरा ये निजी भी मानना है कि chirag paswan जी ही मौजूदा परिप्रेक्ष्य में एक ऐसे नेता हैं जो बिहार को एक स्वर्णिम इतिहास दे सकते हैं, स्वर्णिम भविष्य दे सकते हैं।
चलिए, <clears throat> तो हमने कोई भी राजनीतिक सवाल नहीं लिया, चूंकि ये शिक्षक हैं, अभी राजनीति में है नहीं, लेकिन राजनीति में अब एंट्री करने जा रहे हैं। हमने बिहार के परिप्रेक्ष्य में सवाल पूछा, chirag paswan में क्यों इनको स्कोप दिखता है ये पूछा, और tejashwi yadav में क्यों और कहां पर कमी रह जाती है जो एक युवा शिक्षक बिहार का वो उनको नापसंद कर रहा है या यूं कहें कि उनकी पार्टी नहीं ज्वाइन करना चाहता है। आपको कैसा लगा है, जो आपकी प्रतिक्रिया होगी हमारे कमेंट बॉक्स में आप जरूर दीजिएगा। The Bihar Top को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा नाम उदीप तारन है, मेरे साथ Rahul Sahay सर थे। बहुत बहुत शुक्रिया।